Hey everyone, कैसे हो आप सब and welcome back to refashion आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ लैक में Sun Expert 50++++ का review इस sunscreen को लेके आपके में में जो भी doubt है इस वीडियो में सारे clear होने वाले हैं तो वीडियो में अंट तक जरूर बने रहे हैं ना guys और अगर आपने मेरा चैनल अभी तरह सब्सक्राइब नहीं किया और प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल and like this वीडियो होता चलिए जदी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो first of all हम बात करते हैं इसके price की guys तो इसे मैंने 188 रुपीज में पर्चस किया था shopping app से मैं इसके link description box में provide कर दूँगी काफी अच्छी discount में मुझे मिल गया था इसकी shelf life भी आप देख सकते हो प्लस इसके सारी ingredients और किस तरह से इसको use करना है तो इसके सारी details इसके back side में mention है आप देख सकते हो इसके front में भी लिखा हुआ है ultimate lotion है 50++++ आपको 97% तक UV rays से protect करता है light weight है non-sticky है और आपके all skin type को suit करता है आपने देखा बट हाँ यह गाइस यह सच में ऐसा करता है क्योंकि मैंने काफी टाइम से इस sunscreen को use कर रहे हूँ यह रेली में non-sticky है इसे face पे apply करने के 5 मिनिट तक यह थोड़ा sticky रहता है उसके बाद यह पूरी तरह से absorb हो जाता है और आपके face पे non-sticky look आता है non-sticky लगता है आपको काफी light weight लगता है face पे so यह इसका texture आप देख सकते हो white color का cream है और बहुत ही light weight है so इसे इस तरह से मैं apply कर रही हूँ देखिए guys मैं आपको show करूंगी कि यह आपके face पे white cast छोड़ता है कि नहीं तो मैंने 5 मिनिट तक इस अपने face पे दिया तो आप दोनों हातों में difference देख सकते हो यह थोड़ा सा white cast छोड़ता है ऐसा नहीं कि पूरी तरह से invisible हो जाता है so next मैं आपको दिखाती हूँ कि आप sunscreen को किस तरह से proper way में लगा सकते है this is called two finger technique यह सबसे best तरीका होता है sunscreen को apply करने का सिर्फ यह ही sunscreen ही guys आप कोई साभी sunscreen इसी technique से use कीजिए इससे आपको एक perfect measurement रहेगा कि face पे कितना sunscreen apply करना है इसकी एक अच्छी से layer बनाईए क्योंकि जितनी अच्छी layer होगी उतना ही आपको protection मिलेगा तो I hope आपको आपको आपके सारे सवालों के जवाब मिल गए है अगर कुछ भी पूछना हो तो मैंजे comment section में जरूर बताइए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चानल को जरूर सब्सक्राइब करना तब तक के लिए बाई